हेलो एवरीवन स्वागते आप लोगोंगा मेरी यूटूब चैनल LWD जॉप में एक और नए राज्य की वेकेंसी की बात करेंगे जहां सबी राज्य के केनी रेट बिल्कुल आविदन कर सकते हैं पर्मनेंट सरकारी पद रहेंगे 2424 पदों पर वेकेंसी है 26 सब्जेक्ट है आप अपना सब्जेक्ट देखे और बिल्कुल अप्लाए करें और जल्द ही अप्लाए करना होगा आज राद 12 वजे तक ही अप्लाए कर सकते हैं सेलरी जो है इसमें 57,700 से लेकर 182,400 तक रखी गई है अप चलिए फटावर से नोटिफिकेशन देख लेते हैं किस राज्य की वेकेंसी है कैसे आवेदन करना है eligibility criteria is क्या कही गई है official website पर आप लोगों को आना है जहां पर notification में subject सबसे पहले आप देख लें उसके बाद जो है अन्तु तक वीडियो देखें अगर subject है तो Botany, Chemistry, Commerce, Computer Science, Defense Studies, Economics, English, Environmental Science, Fine Arts, Geography, Hindi, History, Home Science Mass Communication, Mathematics, Music, Instrumental and Vocal Philosophy, Physical Education, Physics, Political Science, Psychology, Punjabi, Sanskrit, Tourism, Zoology इसमें general category के 1273 पद है और कुल पदों की संख्या 2424 है ठीक है अलग-अलग category wise है जिसमें सरवादिक जो पद है इंगलिस subject के है वेकेंसी हर्याना Public Service Commission पंचकुला की तरफ से है तो confused ना हो ये advertisement number 42-67 of 2024 है ठीक है इससे पहले जो विग्यापन था वो post graduate teachers का था बहुत सारे विश्यों में वेकेंसी वो मैंने आप लोगों को बताया था वो सारे candidate ने form apply कर दिया है ये जो है वेकेंसी जो की post of assistant professor की है जितने भी विश्य हैं ये सभी assistant professor के लिए है assistant professor college carer in various subject in higher education department हर्याना date of publication तो 2 अगस्त की थी opening date जो है वो 7 अगस्त थी closing date जो है ये miss हो गया किसी तरीके से आज ही last date है अगर आप apply करना चाहेंगे आपका अगर subject है तो बिल्कुल आंतों तक वीडियो के बने रहें कैसे apply करना है official website का link है hpsc.government.in आज राद 12 बजे तक online application आप कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे subject में वेकेंसी है assistant professor के लिए 2000 से भी अधिक पदों पर है ये qualification देखिए आप qualification क्या गई है मास्टर डिग्री इसमें 50% 55% marks के साथ में आपने जो है मास्टर डिग्री आपके subject में 55% marks के साथ में पास किया हो हर्याना में जितनी भी वेकेंसी आती है तो इसमें मांगते हैं कि 10-12 में आपने या graduation में हिंदी या संस्कृत तो पड़ा होना चाहिए नेट क्वालिफाइ होना चाहिए असिस्टेंट प्रॉफिसर का पद है या फिर स्लैट सेट आपका क्वालिफाइ है तो आप बिल्कुल अप्लाइ कर सकते हैं पीस्डी वाले भी अप्लाइ कर सकते हैं सैलरी आपर कह रहेगी अकेडमिक लिवल 57,700 से लेकर 1,082,400 तक सैलरी रहने वाली है तो यह जौब रहेगी 21 से लेकर 42 वर्स्तक के कैंडिडेट आविधन कर सकते हैं आयू सीमा में छूट जो है जो हर्याना के सा थे सी में देश्ट है 5 साल की बैकवर्ड ग्लास इस 5 साल जेघ पी डवीडी 5 साल की चूट है तो किसा जो महला यह वीडो है इन्सभी को 5 5 साल की चूट है अनमेरी वो मेन उसको भी 5 साल थे ना पर एज रिलेक्षेशन दिया गया है तो 42 यह है तो 47 यह तक की candidate जो है आविदन कर सकती है reservation जो रहेगा वो सभी हर्याना candidate को रहेगा हर्याना की जो अभ्यारती है male female उनको रहेगा तो यह 31 pages की PDF file है important मैंने आप लोगों को बता दिया है क्योंकि eligibility criteria, age, salary यह सारी चीज़ें अगर आपको मालूम हो जाती है आपका subject है तो आविदन करने में कोई problem नहीं होनी चाहिए जल्द आविदन कर दे fees जो है यहाँ पर fees काफी है male candidate of general category 1000 रुपीज है इसमें male candidate of backward classes male candidate of all category of other state सभी की 1000 रुपीज है female candidate की जो है fees बहुत कम है all female candidate general category including female dependent of ex-service हर्याना ओके ठीक है female candidate जितनी भी category की है चाहिए वह हर्याना की है चाहिए हर्याना के बहार की है 250 रुपीज ही जो है आपको यहाँ पर form fees देनी है male female candidate SC, BC, A, BC, B ex-service man इनकी भी 250 है तो male candidate के लिए तो यह बिल्कुल भी सही बात नहीं है यह एक तो job नहीं और फिर fees जो है इतनी अधिक लेकिन यह permanent vacancy है यह भी आप देखें PWBD की कोई fees नहीं है application form आप फिल करेंगे कौन-कौन से document अपलोड़ीट करने है scan photo sign up by candidate signature mark sheet आपकी 10-12 graduation post graduation एमफिल किया हुआ है या PhD किया हुआ है net, jrf, sats, slats जो भी है आप आरक्षित वर्ग है तो अपनी जो है scan copy SC certificate की या EWA certificate की आधार कार्ड, परिवार, पंचन, पत्र पहचान पत्र और domicile certificate जो भी हर्याना की आरक्षित वर्ग के candidate है उनके लिए, selection process क्या रहेगा तो exam होगा, interview रहेगा यहां से देखें, scheme pattern of exam screening test होगा, 100 marks MCQs question रहेंगे, 2 घंटे का समय होगा 100 marks, 100 question, all question carry equal marks negative marking रहेगी, 0.25 इसमें देखनें की जो subject English language में ही आपका exam रहेगा, botany subject, computer science, defense, studies, environmental science, chemistry, home science, mathematics, physics and zoology bilingual language में Hindi English दोनों में आएंगे, दोनों ही भासा में paper आएगा commerce, economics, fine art, mass communication, geography, history, music, vocational and instrument, physical education, political science, psychology, philosophy and tourism तो यह सभी जो है, Hindi English दोनों में आएंगे, ठीक है the language subjects such as English, Hindi, Sanskrit and Punjabi will be in their respective language only subject knowledge test 3 घंटे के 1.500 question और बाकी जो है, बता दिया कि English language में कौन-कौन से subject के question paper रहेंगे फिर आपका जो है होगा, interview वायवा होगा और इसमें वेटेज रहेगा, 12.5% ठीक है final merit list जो तयार होगी तो subject knowledge और interview दोनों के बेस पर होगी तो यह पूरा जो है, मैंने आप लोगों को बता दिया आप किसी भी राजी के candidate है अगर eligibility criteria subject है आपका तो आप इन पदों के लिए आविधन कर सकते हैं पदों की संक्या काफिय अधिक है क्योंकि assistant professor के पद के लिए जो है वह सारे subject में vacancy है और पद भी जो है काफी हट तक सही है आप लोगों को link share कर दिया जाएगा इसी वीडियो के निचे description box में ताकि आविधन कर सके हैं आज last date है राद 12 बजे तक आविधन कर सकते हैं आप लाइन application करने के लिए official website पर चले आना है यह official website पर advertisement पर आप click करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को advertisement number 42 say 67 of 2024 assistant professor college ठीक है यह रहा advertisement इस पर click करेंगे तो पूरा विज्यापन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा आप उसे पूरा पढ़ लेंगे फिर आगे है click here to apply online आगे जो है आप लोगों को apply कर लेना है ठीक है अभी कुछ ही समय पहले जो PZT के teachers की vacancy आई date आगे बढ़ा दी गई तो अभी आप इसमें भी देख लेंगे इसके उपर ही जो है पोस्ट ग्रेजवेट टीचर PZT subject of biology, chemistry, english, urdu इनके लिए भी जो है अगर आप आविदन करना चाहेंगे तो apply कर सकते हैं ठीक है इसमें भी बहुत सारे विश्यों में vacancy आई थी यह advertisement नमबर था 18-237 पोस्ट ग्रेजवेट टीचर इन वेरियस सब्जेक्ट फोर रेस्ट ओव हर्याना केडर एंड मेवात केडर तो अभी vacancy जो है close हो चुकी है लेकिन कुछ सब्जेक्ट की अभी भी जो है आविदन कर सकते हैं चलिए मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तक्यू